हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या CLASS 12th के जो Marks होते हैं, जो परसेंटेज होती है, अब क्या उसकी कोई VALUE नहीं रहेगी? क्योंकि ये क्वेश्चन मुझसे बहुत सारे बच्चों ने पूछा है कमेंट के जरिए, इंस्टाग्राम पे भी मैंने कई बच्चों के मैसेज देखे, उन्होंने यही पूछा है। तो देखिए, मैं आपको इस वीडियो में विस्तार से बताऊंगा, बिल्कुल डीपली समझाने वाला हूँ कि CLASS 12th के Marks की वेटेज पहले क्या होती थी और अब क्या होगी, क्या इसकी कोई VALUE आगे रहेगी या नहीं रहेगी, पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। एक क्वेश्चन ये भी बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि CUCET क्या है, इससे हमें क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, हमें कैसे तैयारी करनी होगी, क्या इसमें पूछा जाएगा। तो इसके लिए मैं आपको एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको सेपरेट वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके लिए नेक्स्ट वीडियो आएगी, आप उसका वेट करें। आज के इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं कि CLASS 12th के Marks की VALUE अब क्या रहेगी। तो चलिए देखते हैं, इसको समझते हैं। मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Eklavya Study Point मेरा यूज़र नेम है। आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, टाइम निकाल के आपको रिप्लाई करने का प्रयास करूँगा। तो चलिए विस्तार से समझाता हूँ, बिल्कुल ध्यान से वीडियो को देखो और समझो। देखिए क्या होता है कि जब बच्चा 12th पास कर लेता है और वो DU में यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने जाता है, जाता था, आप ऐसे समझ लो, तो उसको क्या करना पड़ता था, उसके जो जैसे मान लो उसको BA प्रोग्राम करना है कोर्स, या मान लो उसको BA ऑनर्स करना है, या BCom BSc जो भी करना है, तो इस तरीके से ये जो, अ, UG लेवल के जो कोर्स होते हैं अंडर ग्रेजुएट, इसके लिए क्या करना होता था, इन्हें इनका, अ, इनको फॉर्म भरना होता था, अप्लाई करना होता था, और इनका जो एडमिशन होता था वो मेरिट बेस पे होता था। मेरिट बेस का मतलब ये है कि आपके 12th क्लास में कितनी परसेंटेज है, ठीक है, उसके आधार पे आपको एडमिशन मिलता था। अब इसमें क्या होता था, अब समझिए यहाँ पे खेल क्या होता था कि कुछ ऐसे बोर्ड हैं, क्योंकि जो DU है ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और देश भर से DU में पढ़ने के लिए विद्यार्थी जो स्टूडेंट है वो आते हैं। अब इसमें हो सकता है कोई मणिपुर से आ रहा हो, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट से, हो सकता है कोई साउथ से केरल से पढ़ने वाला बच्चा आ रहा हो, यहाँ पे केरला से पढ़ने के लिए आ रहा हो, हो सकता है कोई नॉर्थ से पढ़ने आ रहा हो, जैसे मान, मान लो जम्मू कश्मीर से पढ़ने आ रहा हो, या फिर मतलब मध्य भारत से MP मान लो आप, या फिर कहीं से भी, मतलब पूरे देश से DU में पढ़ने के लिए स्टूडेंट आते हैं, एडमिशन कराते हैं। तो क्या होता था कि जो अलग-अलग बोर्ड होते हैं, स्टेट बोर्ड होते हैं, तो कुछ स्टेट बोर्ड ऐसे होते हैं जहाँ पे बहुत मतलब बिल्कुल लड्डू की तरह Marks बांट दिए जाते हैं। यानी कुछ बोर्ड ऐसे हैं जहाँ पे बच्चों के आसानी से 99% और 100% तक Marks आ जाते हैं, ठीक है। और कुछ बोर्ड ऐसे भी हैं जहाँ पे जो, अ, मार्किंग होती है बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है, वहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं ना, तो भी वो 90% Marks नहीं ले पाते हैं, यानी 85%, 90%, 92% इतने ही Marks ले पाते हैं। लेकिन कुछ बोर्ड ऐसे हैं जहाँ पे बहुत ही आसानी से बच्चे 99 और 100% Marks ले लेते हैं। अब यहाँ पे क्या होता था कि भाई फॉर्म तो सभी भरते थे, लेकिन इसमें क्या होता था, उन बच्चों को ज़्यादा फायदा मिलता था जिनके Marks बहुत अच्छे होते थे। अब एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिल्ली का ही बता देता हूँ। मान लो आप CBSE बोर्ड से पढ़े हुए बच्चे हैं, तो सीबीएसई बोर्ड से भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो 99 अब 99 हंड्रेड आने लगे हैं सीबीएसई में भी, पहले नहीं आते थे यहाँ पे लेकिन अब आने लगे हैं। तो जो बच्चे इतने Marks लेके आ जाते हैं वो आसानी से डीयू में उनको एडमिशन मिल जाता था, ठीक है। लेकिन जो बच्चे सत्तर परसेंट ला रहे हैं, पचास परसेंट ला रहे हैं, पैंसठ परसेंट ला रहे हैं या अस्सी परसेंट, बयासी परसेंट ला रहे हैं, इनको एडमिशन ही नहीं मिल पाता था क्योंकि जो सीटें हैं वो काफ़ी कम है। अब ऐसे में प्रॉब्लम क्या होती थी कि जो कुछ ही बच्चों के हाथ में वो सीटें चली जाती थी और बहुत सारे बच्चे फॉर्म भर के अपना मतलब एडमिशन नहीं करा पाते थे। तो इसी का सॉल्यूशन करने के लिए एक बहुत पहले से बात चल रही है। देखिए आज से नहीं, कम से कम तीन चार साल हो गए हैं, तीन चार साल पहले से ये बात चल रही है कि डीयू में आपके एंट्रेंस बेस एडमिशन होगा, ठीक है, लेकिन हुआ नहीं था। लास्ट ईयर भी ये बिल्कुल हो गया था कि इस बार तो CUCET होगा और एडमिशन जो होंगे वो मेरिट बेस ना होकर सीधा हम एंट्रेंस बेस पे होंगे, ठीक है। ये लास्ट ईयर बात हुई थी लेकिन कैंसिल हो गया था कोविड वजह कोविड की वजह से। लेकिन इस साल पूरी संभावना ऐसी लग रही है कि डीयू में आपका C U set C U C E T जो है, आपका CUCET जिसे बोलते हैं हम, वो लागू हो जाएगा। तो उसके बाद जो बारहवीं पास करेंगे, आज के अभी जो बच्चे बारहवीं में पढ़ रहे हैं वो ट्वेल्थ पास करेंगे, तो अब अगर CUCET लागू हो जाता है मान लो डीयू में, तो आप चाहे नब्बे परसेंट लेकर आ रहे हो, चाहे आप पचास परसेंट लेके आ रहे हो, चाहे आप सत्तर परसेंट लेके आ रहे हो, तो कोई आपको इस Marks की कोई यहाँ पे कोई वेटेज नहीं रहेगी, क्योंकि आपको एक टेस्ट देना पड़ेगा और उस टेस्ट को चाहे पचास परसेंट वाला बच्चा पास करे चाहे नब्बे परसेंट वाला पास करे, उसी को क्या होगा, उसमें एडमिशन मिल पाएगा उसके मनचाहे कोर्स में। तो ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो यही आपको समझाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा था ताकि कन्फ्यूज़न आपके दिमाग से निकल जाए। अब यहाँ पे क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों का मैंने ये भी देखा है कि वो ये सोच रहे हैं कि मान लो अगर हम अभी तो हम ये सोच रहे थे कि मेरिट के बेस पे हमारा एडमिशन होगा और हम दिन रात पढ़ाई कर रहे थे और हम अच्छे परसेंटेज लाने की सोच रहे थे, लेकिन अब ऐसा कहा जा रहा है कि CUCET होगा तो आपकी परसेंटेज की वो वैल्यू नहीं रहेगी जो पहले होती थी। तो ऐसे में अब हमें क्या करना पढ़ के, ज़्यादा पढ़ के क्या फ़ायदा होगा? आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा। आप सोच रहे होगे कि हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए, तो आप ऐसा सोच रहे हो तो आप गलत सोच रहे हो। क्यों? क्योंकि देखिए CUCET में जो आपके एंट्रेंस में जो क्वेश्चन होंगे वो आपके ट्वेल्थ, इलेवेंथ, टेंथ इस बेस के क्वेश्चन होंगे। अगर आप अच्छे तरीके से नहीं पढ़ोगे तो आप एंट्रेंस का पेपर ही पास नहीं कर पाओगे और फिर एडमिशन तो आपको तब भी नहीं मिलेगा। तो ऐसे में आपके सामने अब और ज़्यादा मतलब कठिनाई होने वाली है, ठीक है। कठिनाई ये होने वाली है कि एंट्रेंस को पास कर पाना बहुत आसान नहीं होता है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, पूरे तौर तरीके से पैटर्न जो होता है पेपर का उसको समझना होता है और उसके लिए आपके पास पहले से नॉलेज होनी चाहिए। तो आप जो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं बच्चे, जो मेहनत कर रहे हैं जिस तरीके से, अपनी मेहनत को और ज़्यादा बढ़ाओ, ना कि ये सोचो कि अब ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसा ना सोचो। अपनी मेहनत को और ज़्यादा बढ़ाओ और ज़्यादा Marks, जितने ज़्यादा Marks लेना चाहते हो उतने ज़्यादा Marks लाने की कोशिश करो, क्योंकि अच्छे Marks होंगे, नॉलेज होगी तो ही आप इस टेस्ट को पास कर पाओगे।
अगर अच्छे Marks ही नहीं होंगे, नॉलेज ही नहीं होगी, तो फिर आप आगे जाके फिर आपको एडमिशन मिलना ही नहीं है, ये तो क्लियर हो जाएगा आपके सामने, तो आपको दिक्कत होगी, ठीक है। तो आई होप आपको मेरी बातें समझ में आई होगी, क्योंकि आपके दिमाग में जो कन्फ्यूज़न था उस कन्फ्यूज़न को निकालने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। मुझे बहुत सारे बच्चों ने इस पर कमेंट किया हुआ था, ठीक है। अगला वीडियो जो मैं बनाऊंगा वो इसी टॉपिक पे बनाऊंगा कि CUCET क्या है, ठीक है, इसका क्या मतलब फॉर्मेट है, क्यों लाया गया, इसमें क्या चीज़ें आएंगी, हमें कैसे तैयारी करनी है, मैं आपको बिल्कुल विस्तार से बता दूंगा, अच्छे तरीके से समझा दूंगा। लेकिन यहाँ पे इस वीडियो में जो मैं समझाना चाह रहा था, उम्मीद कर रहा हूँ आपको वो चीज़ें समझ में आ गई होगी, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। और CUCET का मतलब क्या होता है, बहुत सारे बच्चे ये भी कंफ्यूजन में होंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका मतलब ये होता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी का के लिए एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है वो लाया जाएगा, ठीक है। तो जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उनमें ये चीज़ें लागू होगी। और देखिए du में नहीं होता था एंट्रेंस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पहले नहीं होता और कई कई जगह पे नहीं होता। देखिए कई ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जहाँ पे पहले से ही एडमिशन आपको एंट्रेंस के बेस में मिलता है, वो तो du है जो इतना लेट हो रखा है इस मामले में, लेकिन अब इसमें भी लागू अगर हो जाती हैं चीज़ें तो आपको एंट्रेंस की तैयारी करनी होगी। और सिलेबस में मैं आपको कल एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप मुझे कमेंट कर दें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मुझे लगे आपको ज़रूरत है तो आप मुझे बताएं, मैं आपके लिए अलग से वीडियो बना के उसमें समझा दूंगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में जो समझाना चाहता समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। जय हिंद, जय भारत।